भारत सरकार में नोक्री देने का भ्यान लगातार तेज गती से चल रहा है। पहले की सरकारों में नोक्री के लिए विज्यापन जारी होने से लेकर नियुक्ती पत्र देने तक बहुत लंबा समय लग जाता था। इस देरी का फायदा उठा कर उस दोरान रिश्वत का खेल भी जम कर होता था। हमने भारत सरकार में भरती की प्रक्रिया को अब पूरी तरह पारदर्शी बना दिया है। इतना ही नहीं सरकार का बहुत जोर है कि भरती प्रक्रिया एक तय समय के भीतर पूरी कर ली जाए। इससे हर युवा को अपनी योग्यता साबित करने का समान अवसर मिलने लगा है। आज हर युवा के मन में विश्वास है कि वो कड़ी महनत और अपनी प्रतिभा के दम पर अपनी जगह बना सकता है। 2014 के बाद से ही हमारा प्रयास रहा है कि नव जवानों को भारत सरकार के साथ जोड़कर उन्हें राष्ट निर्मान का सहभागी बनाए। पहले की सरकार ने अपने दस साल में जितनी सरकारी नोकरियां दी थी। उससे लगवग डेड़ गुना ज्यादा सरकारी नोकरी भाजपा की सरकार ने अपने दस साल में दी है। आज दिल्ली में एक Integrated Training Complex का भी सिलान्यास हुआ है। मुझे विश्वास है कि नए Training Complex से Capacity Building की हमारी पहल को और मजबूती मिलेगी। साथियों, आज सरकार के प्रयासों से देश में युवाओं के लिए नए नए सेक्टर खुड रहे हैं। इन सेक्टर्स में जो नए अभ्यान सरकार ने शुरू किये हैं। उसकी वज़े से रोजगार, स्वरोजगार ऐसे अनेक नए मौके बन रहे हैं। आपने देखा है कि इस बजेट में एक करोड परिवारों के लिए रूप टॉप सोलर पावर स्कीम की गोशना की गई है। अब छत पर सोलर पैनल लगाने वानों को डबल फायदा होगा। उनका बिजली बिल जिरो होगा और जो अतिरित बिजली वो पैदा करेंगे उससे आए भी होगी। रूप टॉप सोलर की इतनी बड़ी योजना से देश में रोजगार के भी लाखो नए अवसर बनेंगे। कोई सोलर पैनल का काम करेगा, कोई बैटरी से जुड़े बिजनेस में आएगा, कोई वायरिंग का काम समालेगा। ये एक योजना अनेकों स्तर पर रोजगार के मौके बनाएगी। जादी आपणों को आमों वीडियोटी भल लगिला। तेवे आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करेबा कुछ जमें भी बूलनतु नहीं। झाल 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 झाल